जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों को मेरा प्यार नमस्कार। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी लोगों को मेरा प्यार बच्चे। आज थोड़ी सी नेटवर्क प्रॉब्लम चल रही है जिसके कारण से क्लास में थोड़ी सी लेट डिले हो गया, ठीक है, थोड़ी सी देरी हुई है बच्चे, जिसके कारण आज क्लास में थोड़ा सा डिले चल रहा है, ठीक है, नेटवर्क प्रॉब्लम है जिसके कारण। आ जाओ भाई सभी लोग आ जाओ और वीडियो को शेयर करते हुए चलेंगे सभी लोग, ठीक है, सभी लोग वीडियो को शेयर करते हुए चलेंगे और उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, आगे एक एक चीज को करने की कोशिश करेंगे। आइएगा, सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के साथ आने चल रहा है और सबसे पहले क्वेश्चन की अगर बात करें तो आपके सामने आ चुका है, क्वार्ट्ज किससे बनी होती है, ठीक है, क्वार्ट्ज किससे बनी हुई होती है, ये बात आपसे पूछ रहा है। ठीक है, आप कहेंगे जो क्वार्ट्ज होता है बच्चे, क्वार्ट्ज जो होता है ये किसकी बनी होती है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बताएंगे जो क्वार्ट्ज होता है बच्चे, जो क्वार्ट्ज होता है बच्चे किसकी बनी होती है, सिलिकॉन की बनी होती है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड की बनी होती है, कैल्शियम सिलिकेट की बनी होती है, सोडियम सल्फेट की बनी होती है और बच्चे सोडियम सिलिकेट की बनी होती है। किसकी बनी होती है तो आप लोगों से ये बताना है बच्चों, यहाँ पर यहाँ पर आप लोगों को आंसर देना चाहिए, ठीक है। सभी लोगों को नमस्ते, सभी लोगों को नमस्ते बच्चे। आज लेट हो गया बच्चे, मैं लेट करता नहीं, मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है बच्चे, याद कर लेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सिलिकॉन ऑक्साइड की। सिलिकॉन ऑक्साइड का क्या बना होता है, आप कहेंगे क्वार्ट्ज बना होता है। आप लोगों ने वो क्वार्ट्ज देखे होंगे बच्चे, जो ऐसे घड़ी लिए रहते हो, घड़ी में क्या है, क्वार्ट्ज का होता है ना, तो बच्चे वही चीजें होती हैं जो क्वार्ट्ज की चीजें यहाँ पर लगी हुई होती हैं। तो आपका कौन सा आंसर सही हो जाएगा, आप कहेंगे सर आपका आंसर सही हो जाएगा कौन सा, ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेनलेस स्टील, स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु है? स्टेनलेस स्टील बच्चे किसकी मिश्र धातु है, जल्दी से बताएंगे कि जो स्टेनलेस स्टील होता है किसकी मिश्र धातु होती है, लोहा, क्रोमियम, एसद और कार्बन का, लोहा, टिन, मैग्नीशियम एवं एसद का, लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज और कार्बन का, बच्चे किसका होता है?
चलो ये वाला सवाल कर लो।
हाँ? ठीक है, चलेंगे बच्चे, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, जल्दी से आप लोगों का आंसर यहाँ पर आना चाहिए, जल्दी से यहाँ पर आपका आंसर आना चाहिए। तो आप कहेंगे सर स्टेनलेस स्टील में होता है आपका, ठीक है, क्या होता है, आप कहेंगे स्टेनलेस स्टील में होता है लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज और कार्बन। लेकिन बच्चे केवल और केवल अगर स्टील पूछा जाए, केवल और केवल बच्चे क्या पूछा जाए, स्टील, तो इसमें क्या होता है, आप कहेंगे सर इसमें होता है लोहा, और साथ में क्या होता है, आप कहेंगे सर कार्बन, ठीक है। इसमें लोहा और क्या हो जाता है, आप कहेंगे सर कार्बन हो जाता है, ये बात याद करेंगे, ठीक है। ये बात याद करेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर लोहा और कार्बन होता है, बहुत अच्छी बात है। किसमें बच्चे, स्टील के अंदर, स्टील के अंदर लोहा और कार्बन होता है, लेकिन स्टेनलेस स्टील के अंदर क्या होता है, आप कहेंगे लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज और कार्बन। बच्चे इसमें स्टील नहीं होती है, स्टील स्वयं एक धातु है, स्टील स्वयं एक क्या है, मिश्र धातु है जो इसमें नहीं होती। स्टील की कठोरता, स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए, प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है। किसको बढ़ाया जाता है, स्टील की कठोरता को बढ़ाने के लिए। चलिए बच्चे, आप सभी लोगों को अब बता दीजिएगा एक बार मेरी आवाज आप लोगों के तक आ रही है बेहतरीन तरीके से कि नहीं आ रही है। जल्दी से बताएंगे कि मेरी आवाज आ रही है, सुंदर वाली आवाज आई कि नहीं आई, एक बार बताना, ठीक है। चलेंगे बच्चे, यहां पर क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर किसकी मात्रा बढ़ाई जाती है, तो आप कहेंगे सर स्टील की कठोरता को बढ़ाने के लिए हम लोग कार्बन की मात्रा को बढ़ा देते हैं, कार्बन की मात्रा को बढ़ा देते हैं बच्चे। यहां पर यह बात आप लोगों को पता होनी चाहिए। बिल्कुल सभी लोगों की आवाज आ रही है बच्चे, अब बढ़िया आवाज आ रही है, बढ़िया आवाज आ रही है, ठीक है, जल्दी से तो चलेंगे बच्चे। यहां पर आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है और नेक्स्ट क्वेश्चन को आप लोग बताएंगे। वेग को यदि दो गुना कर दिया जाए, वेग को यदि दो गुना कर दिया जाए तो क्या होगा, तो क्या होगा। देखेंगे बच्चे यहां पर क्या होता है, P बराबर क्या होता है, आप कहेंगे सर एम बी, और काइनेटिक एनर्जी यानी कि काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या होता है, तो आप कहेंगे काइनेटिक एनर्जी बराबर आपका होता है क्या, हाफ एम बी स्क्वायर। क्या होता है बच्चे, हाफ एम बी स्क्वायर। तो यहां पर देखेंगे बच्चे ये द्रव्यमान, ये द्रव्यमान कैसा है, आप कहेंगे सर द्रव्यमान कैसा होता है, आप कहेंगे सर नियत होता है। द्रव्यमान कैसा है बच्चे, नियत है। कोई वस्तु अगर चल रही है तो उसका द्रव्यमान कैसा होगा, आप कहेंगे सर नियत होगा। ये बात आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए, नियत होना चाहिए, ये बात आपको पता है। अब अगर बच्चे नियत है तो ध्यान से देखना, ठीक है, अगर नियत है बच्चे तो ध्यान से देखना, और दो बच्चे तो दो हमेशा नियतांक होता है, तो यहां पर P क्या हो जाएगा, आप कहेंगे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू V हो जाएगा, और kinetic energy, kinetic energy directly proportional to V square हो जाएगा। तो आप कहेंगे अगर दो गुना करेंगे तो V की, P की वैल्यू क्या हो जाएगी, आप कहेंगे सर दो ही हो जाएगी, लेकिन काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, दो की पावर, दो की पावर दो हो जाएगी, दो की पावर दो हो जाएगी, तो कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर चार हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यानी कि संवेग दो गुना बढ़ जाएगा और गतिज ऊर्जा चार गुना बढ़ जाएगी। तो यहां पर कितना ऑप्शन आंसर सही हो जाएगा आपका, आपका आंसर सही हो जाएगा सी। आपका आंसर कितना सही हो जाएगा बच्चे, सी सही हो जाएगा, ये बात याद रख लेना। एक बार वीडियो को सभी लोग शेयर करेंगे, और वीडियो में लाइक की संख्या कम है, वीडियो की वीडियो में लाइक की संख्या कम है बच्चे, तो आप क्या कर लेंगे, लाइक भी कर लेंगे, लाइक भी कर लेंगे आप लोग यहां पर अच्छे तरीके से। चलेंगे भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। त्वरण की बीमा क्या होती है, त्वरण की बीमा क्या होती है, तो आप कहेंगे त्वरण क्या होता है, त्वरण बराबर होता है, आप कहेंगे सर त्वरण बराबर होता है वेग बटे वेग बटे समय। क्या होता है? वेग बटे समय, यानी कि क्या होता है? मीटर, ठीक है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। क्या हो जाएगा? आप कहेंगे सर मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, तो इसकी बीमा क्या हो जाएगी? आप कहेंगे सर इसकी बीमा हो जाएगी, ये L होगा और T minus two हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आप कहेंगे L T minus two होता है इसकी बीमा। अब देखो यहां पर कहीं L T minus two दिखाई दे रहा है, कहीं L T minus two दिखाई दे रहा है, तो आप कहेंगे सर यहां पर एल टी माइनस टू जो है ये सबसे पहले में दिखाई दे रहा है। इसे आप अगर अरेंज करेंगे M zero L T minus two हो जाएगा, L one T minus two, तो पहला ऑप्शन यहां पर सही हो जाएगा। A is the right answer. L T minus two होता है, ठीक है। सरिता ये क्लास कब से ढूंढ रही हूं, अब मिली, ठीक है बच्चे। ये क्लास जो है आपकी तीन बजे से स्टार्ट हो जाती है, लेकिन आज थोड़ी सी लेट हो गई क्योंकि यहां पर नेटवर्क प्रॉब्लम चल रहा है। तो बच्चे यहां पर ध्यान दे लेंगे तो क्या हो जाएगा, L power L one M zero और टी माइनस टू, तो यहां पर आपका पहला ऑप्शन सही। पहला ऑप्शन यहां पर क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर सही हो जाएगा, ठीक है। देखेंगे बच्चे विटामिन के बारे में कौन सा कथन, कौन सा कथन तथ्य सही नहीं है। विटामिन के बारे में कौन सा तथ्य सही नहीं है, जल्दी से बताएंगे। विटामिन क्या होता है यहां पर कौन सा सही नहीं है। खुशी सोनी कह रही है sir you are great. Hello भैया, हेलो साक्षी बच्चे, हेलो। बस वीडियो को शेयर कर देंगे, वीडियो शेयर कर देंगे। सर क्लास नहीं मिलती है आपकी, मेरी क्लास बच्चे यहीं पर रहती है, आप लोग देख लिया करो, ध्यान से देखो। इसका नामकरण फंक ने किया है, बिल्कुल सही है, नामकरण फंक ने किया है। ये जीवन के लिए महत्वपूर्ण है बच्चे, सही ये बात है, जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। इसकी कमी से रोग उत्पन्न हो जाते हैं, ये भी सही है। ये पाचन में सहायक होते हैं बच्चे, ये भी सही है। सब अपनी अपनी जगह पे सही है, तो यहां पर गलत कौन सा होगा ये बात बताएंगे आप सभी लोग, ठीक है। सब अपनी अपनी जगह पर सही है, तो यहां पर कौन सा गलत होगा बच्चे, ये क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग दे देंगे। क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर प्रोटीन जो होता है, मैं तो शेयर नहीं करूंगी अब, बच्चे कर लिया करो, शेयर कर लिया करो। देखेंगे बच्चे क्या होता है, आप कहेंगे सर ये पाचन में सहायक नहीं होता है, क्योंकि बच्चे जो प्रोटीन कौन से होते हैं और क्या होते हैं, पाचन में सहायक कौन होता है, तो आप कहेंगे सर एंजाइम। एंजाइम्स जो होते हैं बच्चे ये क्या होते हैं, आप कहेंगे सर पाचन में सहायक होते हैं। एंजाइम क्या होते हैं बच्चे, आप कहेंगे सर पाचन में सहायक होते हैं, लेकिन पाचन क्या होता है, आप कहेंगे सर विटामिन जो होते हैं पाचन में सहायक नहीं होते हैं, क्योंकि एंजाइम क्या होते हैं, आप कहेंगे एंजाइम जो होता है ये होता है प्रोटीन। एंजाइम क्या होता है बच्चे, तो आप कहेंगे सर ये होते हैं प्रोटीन। क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं, तो ये बात याद रखेंगे। अच्छा बताएंगे सर एंजाइम की खोज किसने की थी, एंजाइम की खोज किसने की थी? जल्दी से बताएंगे, एंजाइम की खोज किसने की थी? तो आप कहेंगे सर एंजाइम की खोज ल्यूनिन ने की थी। किसने की थी बच्चे? ल्यूनिन ने एंजाइम की खोज की थी। देखेंगे आहारीय रेशे होते हैं, आहारीय रेशे होते हैं, कोलेजन के रेशे से बने होते हैं, प्रोटीन के बने होते हैं, आप कहेंगे रुद्राक्ष भी कहलाते हैं, सेलुलोज और प्रोटीन के बने होते हैं। आहारीय रेशे क्या कहलाते हैं? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे कि सर जो आहारीय रेशे होते हैं वो किसके बने होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं आहारीय रेशे को क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे सर आहारीय रेशे को कहा जाता है रुद्रांश भी कहलाते हैं। आहारीय रेशे का नाम, दूसरा नाम क्या है बच्चे इसका, आहारीय रेशे का? तो आप कहेंगे सर रुद्रांश, ठीक है, क्या होता है? रुद्रांश होता है, ये बात याद रखेंगे। आहारीय रेशे कैसे होते हैं? तो आप कहेंगे सर रुद्रांश होते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो यहां पर ये रुद्रांश हो जाएगा। और बच्चे सभी लोग वीडियो को शेयर कर देंगे और वीडियो को शेयर करके यहां पर आ जाएंगे, ठीक है, बिल्कुल। यहां पर देखेंगे तो क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर हो जाएगा। अब देखेंगे लैक्टोज, लैक्टोज क्या बना होता है बच्चे, लैक्टोज किसका बना होता है? जल्दी से इसका कमेंट करके आप सभी लोग आंसर देंगे बच्चे कि जो लैक्टोज होता है ये किसका बना होता है, लैक्टोज किसका बना होता है, जल्दी से कमेंट करेंगे लैक्टोज किसका बना होता है। हाँ बिल्कुल कर दो बच्चे, बिल्कुल कर दो, लेकिन पढ़ते तो रहो, ठीक है। यहां पर देखेंगे क्या हो जाएगा, ग्लूकोज हो जाएगा, फ्रैक्टोज हो जाएगा, ग्लूकोज हो जाएगा, ग्लूकोज हो जाएगा और ग्लूकोज हो जाएगा, ग्लूकोज हो जाएगा, गैलेक्टोज हो जाएगा, फ्रैक्टोज हो जाएगा और फ्रैक्टोज हो जाएगा। देखेंगे बच्चे अगर ग्लूकोज और गैलेक्टोज मिलता है तो क्या बनता है, आप कहेंगे सर लैक्टोज, ठीक है, क्या बनता है मेरे भाई, तो आप कहेंगे सर लैक्टोज बन जाता है, याद करेंगे, ठीक है, लैक्टोज। अब बच्चे लैक्टोज क्या होता है, आप कहेंगे सर लैक्टोज जो होता है ये मीठा होता है और किसमें होता है, आप कहेंगे सर दूध में होता है, दूध में। बच्चे लैक्टोज सबसे ज्यादा किसमें पाया जाता है, सबसे ज्यादा, ठीक है, लैक्टोज जो होता है ये सबसे ज्यादा किसमें पाया जाएगा, तो आप कहेंगे लैक्टोज जो होता है ये सबसे ज्यादा, लैक्टोज जो होता है बच्चे सबसे ज्यादा किसके अंदर पाया जाता है, तो आप कहेंगे सर मां के, मां के दूध में, ठीक है, किसमें पाया जाता है, मां के दूध में पाया जाता है। और अगर बात करें सर सबसे अधिक किस जानवर में पाया जाता है, आप कहेंगे अगर आपसे पूछा जाए किस जानवर में पाया जाता है, किस जानवर के दूध में पाया जाता है, तो आप कहेंगे सर ऊंट, ठीक है, ऊंट के दूध में, ऊंट के दूध में क्या होता है, सबसे अधिक मात्रा में लैक्टोज पाया जाता है। ऊंट के अधिकता में क्या, ऊंट के दूध में क्या होता है, आप कहेंगे सबसे अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है, लैक्टोज पाया जाता है। देखेंगे निम्नलिखित में से सुमेलित करिए। तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र क्या करता है बच्चे यहां पर याद करेंगे। श्वसन तंत्र क्या होता है, तो आप कहेंगे सर गैसों का परिवहन करता है। श्वसन तंत्र क्या करता है बच्चे, गैसों का परिवहन करता है, ठीक है। आप कहेंगे तंत्रिका तंत्र क्या करता है, तो आप कहेंगे बाहरी संवेदनाओं को मस्तिष्क तक पहुंचाने का काम करता है।
कंकाल तंत्र क्या करता है? आप कहेंगे सर कंकाल तंत्र जो होता है ये क्या करता है? आप कहेंगे सर परिचालन में सहायक होता है। संयोजी तंत्र क्या करता है? विभिन्न ऊतकों को जोड़ने का काम करता है, विभिन्न ऊतकों को जोड़ने का काम करता है। तो पहले में चार हो जाएगा, दूसरे में एक हो जाएगा और तीसरे में दो हो जाएगा और चौथे में पांच हो जाएगा। तो आपका आंसर यहां पर डी वाला, कौन सा आंसर सही हो जाएगा बच्चे? डी ऑप्शन यहां पर सही हो जाएगा। एक चार एक दो पांच, चार एक दो पांच, बिल्कुल बच्चे यहां पर डी ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, next question, vitamin B twelve में कौन सा कौन सा धातु आयन उपस्थित हो रहता है? विटामिन बी ट्वेल्व में बच्चे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिएगा, आपकी बार आपके वीडियो के पेपर में ये छपेगा, छपेगा बच्चे आपके वीडियो के पेपर में। इसका नाम क्या होता है? आप कहेंगे सर इसका नाम होता है साइनो साइनोकोबाला, ठीक है, साइनोकोबालामिन होता है। इसका नाम क्या होता है? तो आप कहेंगे सर इसका नाम होता है साइनोकोबालामिन। और कोबाला का मतलब क्या होता है? देखो कोबा का मतलब क्या होता है? आप कहेंगे कोबा का मतलब हो जाता है कोबाल्ट, ठीक है। तो इसमें क्या पाया जाता है? आप कहेंगे सर कोबाल्ट पाया जाता है। साइनोकोबालामिन के अंदर क्या पाया जाता है? आप कहेंगे सर कोबाल्ट पाया जाता है। क्या पाया जाता है बच्चे? कोबाल्ट पाया जाता है। यहां पर यह बात याद रखेंगे बच्चे। और इसकी कमी से, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से क्या हो जाता है? आप कहेंगे सर एनीमिया हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चे? आप कहेंगे विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से क्या हो जाता है? आप कहेंगे सर एनीमिया रोग हो जाता है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, खुशी बच्चे मेरी एनिवर्सरी, मेरी शादी कब करवा दी, जो मेरी एनिवर्सरी आ गई यहाँ पे। ठीक है, तो आप कहेंगे सर क्या हो जाता है? आप कहेंगे सर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया हो जाता है और इसमें कोबाल्ट पाया जाता है। इसमें क्या पाया जाता है बच्चे? कोबाल्ट। और आप लोगों को पता है कि आज चौदह आज सात तारीख है बच्चे, और आज ये लास्ट डे है जिसके अंदर आप यूपी के सभी स्पेशल बैच से जुड़ सकते हैं और हमारे साथ बच्चे क्या कर सकते हैं? आप कहेंगे सर हमारे साथ हमारे साथ जुड़कर आप क्या कर सकते हैं? साइंस को एकदम बहुत अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, साइंस को एकदम बहुत अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, ये बात आपको पता होनी चाहिए। और आप सभी लोग पक्का है कि हमारे साथ जुड़ेंगे और जुड़कर क्या करेंगे, इसकी तैयारी करेंगे। अभी लास्ट डे है बच्चे इस ऑफर का लाभ उठाने के लिए, अन्यथा कल इसका और दाम भी बढ़ जाएगा। अगर किसी भी बैच को लेना चाहते हैं तभी भी जुड़ सकते हैं बच्चे। और ये जो है आप पीडीएफ इसकी यहाँ पर आपके आ, हमारे एप्लीकेशन से डाउनलोड करके प्ले स्टोर से आप कहेंगे सर इसकी पीडीएफ हमसे प्राप्त कर सकते हैं बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्या, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का कारण है, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का कारण है भूक्रोड के अंदर चक्रण चक्रक धाराएं, ठीक है, इसके केंद्र में मौजूद विशाल चुंबक, पृथ्वी के बाहर अंतरिक्ष में गतिमान आवेश, उपयुक्त में से कोई भी नहीं, उपयुक्त में से कोई भी नहीं बच्चे। यहां पर देखेंगे इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा? तो आप कहेंगे भूक्रोड के अंदर की चक्रक धाराएं, ठीक है, भूक्रोड जो होता है आप कहेंगे सर जो पृथ्वी होता है, ठीक है, जो क्या होता है पृथ्वी, पृथ्वी के जो क्रोड में होता है, आप कहेंगे सर इसमें मैं आ, क्या होता है, आप कहेंगे सर इसमें जो मैग्मा होता है वो सब इस तरीके से यहाँ पर क्या करते हैं, अंदर में ऐसे धाराएँ बनाया करते हैं, धारा बनाया करते हैं। इसी धारा के कारण क्या होता है बच्चे, आप कहेंगे सर ये बातें होती हैं, ये बात यहाँ पर याद करेंगे। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, भूक्रोड के अंदर चक्रक धाराएँ बच्चे, बिल्कुल सही बात है। सर क्वेश्चन आठ का आंसर तो बताइए। अच्छा क्वेश्चन आठ का आंसर नहीं बताया क्या? क्वेश्चन आठ का आंसर नहीं बताया क्या? अच्छा क्वेश्चन आठ का आंसर नहीं बताया बच्चे, लिख तो दिया है, आठ का आंसर सी होगा, ये लिखा तो है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज बराबर लैक्टोज, लिखा तो है बच्चे क्वेश्चन आठ का आंसर तो, और क्या चाहिए उसमें, ठीक है, और क्या चाहिए। चलो बच्चे यहाँ पर कह रहा है सौ वाट के, सौ वाट का एक बल्ब चार घंटे तक स्विच ऑन रखा जाता है, सौ वाट के एक बल्ब का चार घंटे तक स्विच ऑन रखा जाता है, प्रयुक्त विद्युत ऊर्जा की इकाई होगी, प्रयुक्त विद्युत ऊर्जा की इकाई होगी, बताएँगे क्या हो जाएगा, बिल्कुल क्या हो जाएगा, बिल्कुल यहाँ पर याद करेंगे तो क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सौ गुणे सौ गुणे चार हो जाएगा, क्योंकि बच्चे सौ वाट का एक बल्ब बच्चे कितने दिनों के कितने सौ वाट का एक बल्ब बच्चे चार घंटे जलता है, बटे में इसको किससे भाग दे देते हैं, आप कहेंगे सर एक हजार से, तो दो जीरो से बच्चे दो जीरो कट गया, तो इसे धा भाग देंगे तो क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर, ठीक है, क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर यूनिट ऊर्जा हम लोग खर्च करेंगे। कितना खर्च करेंगे बच्चे, तो आप कहेंगे जीरो पॉइंट फोर यूनिट ऊर्जा यहां पर खर्च किया जाएगा। आज इतनी संख्या कम क्यों है बच्चे, आज इतनी संख्या कम क्यों है, जल्दी बताएँगे बच्चे, आज इतनी संख्या कम क्यों है। आप सभी लोग, सभी लोग यहां पर बताएँगे बच्चा कि ये संख्या इतनी कम क्यों है, यहां पर याद करते हुए चलेंगे बच्चे। तो क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर यहां पर हो जाएगा 0.4, ठीक है, 0.4 बच्चे ये ऑप्शन। लगाने का तरीका क्या है, आप कहेंगे सर लगाने का तरीका क्या है, आप कहेंगे क्षमता गुणे दिन गुणे घंटा, ठीक है, घंटा बटे एक हजार, बटे एक हजार कर देंगे। क्षमता बच्चे सौ वाट की है, सौ वाट की है, कितने दिन, एक दिन बच्चे, कितने घंटे, चार घंटे उठा के रख दिया बच्चे इसमें, तो ये आपका आंसर आ गया। इसी हिसाब से आप किसी भी क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, आप कहेंगे सर कर सकते हैं, ठीक है। यहां पर देखते हुए चलेंगे, यहां पर देखते हुए चलेंगे बच्चे, ट्रांसफार्मर क्या है, आप कहेंगे ट्रांसफार्मर क्या है, जल्दी से बताएँगे। डीसी को एसी में परिवर्तित करता है, एसी वोल्टता को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त किया जाता है, एसी वोल्टता को डीसी वोल्टता में परिवर्तित करता है, वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है।
रिचार्ज Examपुर की क्लास नहीं हुई, हुई तो बच्चे सारी क्लास तो हुई है। गुड इवनिंग बच्चे, गुड इवनिंग। यहां पर जबरदस्त तरीके से देखते हुए चलेंगे। आप देखेंगे यहां पर क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर एसी वोल्टता को, एसी वोल्टता को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त, एसी वोल्टता को घटाने एवं बढ़ाने में क्या होता है, प्रयुक्त होता है, ये बात याद करेंगे बच्चे। तो बी ऑप्शन, बी ऑप्शन हो जाएगा। जितने लोग यहां पर डी ऑप्शन दे रहे हैं यहां पर ये बात याद रखेंगे, बेकार हो जाएगा। आप कहेंगे सर यहां पर हो जाएगा एसी वोल्टता को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त होता है, इसे ट्रांसफार्मर के नाम से जानते हैं। क्लियर है। आप कहेंगे साबुन का बुलबुला, साबुन का बुलबुला के कारण गोलाकार दिखाई देता है। अच्छा बच्चे यहां पर एक क्वेश्चन तो ये बनता है, दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि साबुन का बुलबुला जो होता है ये चमकीला, ठीक है, साबुन का बुलबुला बच्चे चमकीला कैसे दिखाई देता है, चमकीला क्यों दिखाई देता है, साबुन का बुलबुला बच्चे चमकीला क्यों दिखाई देता है, ये बात याद करेंगे। और यहां पर बताएंगे कि साबुन का बुलबुला क्यों होता है, चमकीला दिखाई देता है। यहां पे तो आप बता ही दोगे बच्चे किसके कारण, आप कहेंगे सर जड़त्व के कारण, सॉरी पृष्ठ तनाव के कारण। पृष्ठ तनाव बच्चे, पृष्ठ तनाव में कौन सा बल लगता है, आप कहेंगे पृष्ठ तनाव में बल लगता है ससंजन, ठीक है, कौन सा बल, आप कहेंगे सर ससंजक बल लगता है। कौन सा बल, आप कहेंगे सर कोहेसिव फोर्स यहां पर लगने का काम करता है। कौन सा फोर्स बच्चे, आप कहेंगे सर कोहेसिव फोर्स का काम करता है। ठीक है, कोई बात नहीं बच्चे, कोई बात नहीं। यहां पर देखेंगे तो क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर पृष्ठ तनाव। बच्चे आज नेटवर्क प्रॉब्लम थी जिसके कारण क्लास नहीं हो पाई थी और मेरी भी क्लास उसी के कारण लेट हुई थी। मैं भी सोच रहा था कि आज क्लास नहीं हो पाएगी, लग रहा था ऐसा, लेकिन बच्चे ऐसा हुआ नहीं, हो गया। ठीक है, तो यहां पर करेंगे बच्चे किसके कारण, तो आप कहेंगे इंटरफेरेंस, जिसे आप लोग क्या कहते हैं, व्यतिकरण। ठीक है, किस नाम से जानते हैं, तो आप कहेंगे जिसे हम लोग व्यतिकरण के नाम से जानते हैं, इंटरफेरेंस, जिसे व्यतिकरण के नाम से जाना जाता है। बात करेंगे, ठीक है, किसके कारण बच्चे, तो आप कहेंगे व्यतिकरण, इंटरफेरेंस के कारण ये बात होती है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है। ध्वनि से बच्चे डेसिबल से ध्वनि की प्रबलता की इकाई मापी जाती है, बिल्कुल सही है। अश्व शक्ति शक्ति की इकाई है, ये भी सही है। समुद्री गर, समुद्री मील, समुद्री मील नौ, नौ, नौ संचालन की दूरी की इकाई है बच्चे, आप कहेंगे सेल्सियस ऊष्मा की इकाई है बच्चे, ये भी सही है, इस भी, ये भी सही है। सेल्सियस बच्चे किसकी इकाई है, तो आप कहेंगे सर सेल्सियस, सेल्सियस तापमान की इकाई है। किसकी है, तापमान की इकाई है सेल्सियस। क्लियर है, तापमान की इकाई है सेल्सियस, ये वाला आपका क्या हो जाएगा सही। और ऊष्मा की इकाई क्या होती है, आप कहेंगे सर ऊष्मा की इकाई होती है जूल। ऊष्मा की इकाई क्या होती है, जूल होती है। और सेल्सियस किसकी इकाई होती है, तो आप कहेंगे सर तापमान की इकाई होती है सेल्सियस। ये बात याद करेंगे, ठीक है, ये बात याद करेंगे बच्चे।
ठीक है, याद कर लेंगे बच्चे यहां पर ये क्वेश्चन की यहां पर कहानी लिखते हुए चलेंगे। देखेंगे बच्चे एनीमोमीटर, एनीमोमीटर से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? एनीमोमीटर से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? जल्दी से बताएंगे। एनीमोमीटर से पानी के पानी के बहाव के गति को नहीं बच्चे, पानी की गहराई को नहीं बच्चे, प्रकाश की तीव्रता को नहीं को। ठीक है, एनीमोमीटर से किसको मापा जाता है? आप कहेंगे सर एनीमोमीटर से मापा जाता है पवन वेग। ठीक है, एनीमोमीटर से क्या मापते हैं? आप कहेंगे सर एनीमोमीटर पवन वेग मापा जाता है। क्या कहते हैं? विंड वेलोसिटी, यानी कि पवन पवन वेग मापा जाता है, विंड वेलोसिटी। देखेंगे जिस न्यूनतम जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है, जिस न्यूनतम पदार्थ पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता, उसे उसकी कौन सी उष्मा कहते हैं? उसे उसमें कौन सी उष्मा, उसे उस पदार्थ का क्या कहा जाता है जिस पर कोई पदार्थ क्या होता है, जलने में होता है। सर आज सब बच्चे लोग कहाँ हैं? इतने कम लोग हैं बच्चे, आप लोग शेयर ही नहीं कर रहे हो तो मैं क्या कर सकता हूं बच्चे? आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो तो मैं कुछ कर सकता थोड़ी ना हूं। ठीक है, आप शेयर करोगे तो बच्चे बढ़िया होगा, आप शेयर नहीं करते हो तो फिर क्या कर सकते हैं हम? ठीक है, मैं क्या ही कर सकता हूं बच्चे, तो शेयर करा करो, शेयर करो, शेयर करो बच्चे, सभी लोग वीडियो को शेयर कर देंगे बच्चे, सभी लोग वीडियो को क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे और इस क्वेश्चन का आंसर कर देंगे बच्चे। मैं भी एक बार क्या कर लेता हूं, शेयर कर देता हूं वीडियो को। ठीक है, मैं भी एक बार वीडियो को क्या करता हूं, शेयर करता हूं, आप लोग भी कर लो और फिर उसके बाद आगे करते हैं। बिल्कुल बच्चे, इसे क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे सर इसे ज्वलन ताप के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से बच्चे? ज्वलन ताप के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अच्छा ये बताएंगे बच्चे आज आवाज आपको कैसी लग रही है? आज आवाज आपको कैसी लग रही है? एक बार जल्दी बता, जल्दी बताएंगे बच्चे कि आज की आवाज आप लोगों को कैसी लग रही है। चलेंगे बच्चे, निम्नलिखित में से कौन ईंधन तत्व है? निम्नलिखित में से कौन से अधिक है? पहले पहले अच्छी थी, अच्छा पहले अच्छी थी अब नहीं अच्छी है। सर यूपी अयोध्या से राम राम, राम राम बच्चे, बीरू सभी लोगों को राम राम। आज की क्लास चली गई, चाय लग गई रही है। ठीक है बच्चे, यहां पर देखेंगे बच्चे क्या हो जाएगा। ठीक है, तो आप कहेंगे निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं है, कौन सा ईंधन तत्व नहीं है? यूरेनियम से बच्चे ईंधन बनाते हैं, रेडियम से भी बनाते हैं, थोरियम से, क्योंकि ये तीनों के तीनों कैसे हैं? आप कहेंगे सर रेडियो, ठीक है, क्या है? आप कहेंगे सर रेडियो एक्टिव तत्व हैं। कौन से तत्व होते हैं?
रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं, इसलिए बच्चे इनको हम लोग क्या कहते हैं? आप कहेंगे सर इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं? यूरेनियम, थोरियम और रेडियम, ये लोग ईंधन बनाते हैं। लेकिन बच्चे अगर यहाँ पर देखा जाए हीलियम, हीलियम जो है यहाँ पर सही होगा, जो हीलियम सही होगा बच्चे, तो आप कहेंगे सर हीलियम क्या करता है? तो आप कहेंगे जो हीलियम है बच्चे ये ईंधन बनाने के काम में नहीं आता है, ये ईंधन तत्व तो नहीं होता है। ये क्या नहीं होता है बच्चे? आप कहेंगे सर ही, ही, क्या नहीं होता है? तो आप कहेंगे सर हीलियम जो होता है ये ईंधन तत्व नहीं है। बट ये बच्चे कहां पर पाया जाएगा बहुत मात्रा में? आप कहेंगे सर सूर्य में। किसके द्वारा बनता है? आप कहेंगे सर हाइड्रोजन के द्वारा बनता है, हाइड्रोजन के द्वारा बनता है। और हाइड्रोजन जब हीलियम में बदलता है तो इसी को क्या कहा जाता है? सन, इसी को क्या कहते हैं? सनलैन कहा जाता है। इसी को क्या कहते हैं बच्चे? इसी को सनलैन के नाम से जाना जाता है। अग्निशमन में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? अग्निशमन में बच्चे कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? जल्दी से बताएंगे कि जो अग्निशमन होता है बच्चे इसमें कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? जल्दी बताएंगे बच्चा, जो अग्निशमन होता है अग्निशमन में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? अग्निशमन में बच्चे कौन सी गैस पूरा होती है? सर you are, एक मिनट देखते हैं। Sir are you previous like गहना and you worth not different दूसरे लोगों के कहने से। Sir you are previous like और बर्थ not defined to दूसरे लोगों के कहने। मतलब मैं समझ नहीं पाया बच्चे। शुभम शर्मा आप क्या कहना चाह रहे हो? इतना बढ़िया लिख दियो हिंदी, मुझे अंग्रेजी, कि वो अंग्रेजी ही नहीं आ रही है, वो अंग्रेजी ही नहीं आ रही है बच्चे। ठीक है, तो आप कहेंगे जो आपका क्या होता है अग्निशामन होता है। अग्निशामन में कौन सी गैस का प्रयोग करते हैं? तो आप कहेंगे सर कार्बन डाइऑक्साइड का गैस का प्रयोग किया जाता है। आप कहेंगे अग्निशामन का क्या होता है? आप कहेंगे सर क्या होता है? आप कहेंगे सर कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। याद करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है? जल्दी से बताएंगे। तो देखिए जो भौतिक परिवर्तन होता है बच्चे, जंग लगना, आप कहेंगे चांदी का काला होना, पानी का उबलना, कागज का जलना। बच्चे भौतिक परिवर्तन में क्या होता है? कोई भी व्यक्ति ए से कोई भी व्यक्ति ए से बी में चला जाता है और बी से ए में चला जाता है, ये दोनों प्रोसेस हो सकता है। तो बच्चे उसी को हम लोग क्या कहते हैं? भौतिक परिवर्तन। देखिए अगर जंग लग गया, अगर कहेंगे सर चांदी काली हो गई, तो बच्चे उसे कप से आप रगड़ के फिर से साफ तो कर सकते हो, लेकिन फिर से कुछ पार्ट उसके गायब हो जाएंगे, तो ये दोबारा से नहीं बनाए जा सकते हैं। तो आप कहेंगे जंग लगेगा और चांदी में काला होगा, बच्चे दोनों जंग लगेगा, तो इसमें दोनों में क्या होता है? आप कहेंगे सर भार बढ़ जाता है। लेकिन पानी की अगर बात करें, पानी अगर उबल रहा है तो पानी ठंडा भी हो सकता है। पानी उबल रहा है बच्चे तो आप कहेंगे सर पानी ठंडा भी हो सकता है, ये बात याद रखेंगे। तो यहां पर आपके सामने दो चीजें यहां पर रखी गई, जंग लगना और चांदी का काला होना, जंग लगना और चांदी का बच्चे क्या होना, काला होना, दोनों के दोनों क्या है? तो आप कहेंगे जंग लगना और चांदी का काला होना दोनों के दोनों में क्या होता है? दोनों के भार बढ़ जाते हैं। क्या हो जाते हैं बच्चे? दोनों के भार बढ़ जाते हैं। देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है? कोई व्यक्ति ए से बी में चला गया, कोई व्यक्ति ए से बी में चला गया, लेकिन बच्चे बी से ए में वापस नहीं आ सकता है, तो इसे क्या कहते हैं? आप कहेंगे सर रासायनिक परिवर्तन कहा जाता है। आप कहेंगे सर इसे क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे सर इसे रासायनिक परिवर्तन कहा जाता है। ठीक है, बीकर में जल उबलेगा तो ये कौन सा परिवर्तन हो जाएगा? आप कहेंगे फिजिकल चेंज हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? आप कहेंगे सर फिजिकल चेंज हो जाएगा। केला छीलना बच्चे, केला छीलना बच्चे, केला छीलोगे तो फिर से केला ही रहेगा, तो आप कहेंगे सर ये फिजिकल चेंज हो जाएगा, तो केला छील कर बच्चे केला ही बनाओगे। एल्युमिनियम, ठीक है, एल्युमिनियम पन्नी को काटकर उसके टुकड़े करना बच्चे, फिर भी तो वो पन्नी ही ना रहेगी, आप कहेंगे पन्नी ही ना रहेगी, लेकिन बच्चे यहां पर क्या कहेंगे? दूध से दही बनना, दूध से अगर दही बन गया तो बच्चे दही से दोबारा से दूध नहीं बना सकते हो, दूध से दोबारा नहीं बना सकते हो बच्चे, याद रखना। आप कहेंगे सर दूध से दही बनने की प्रक्रिया में कौन सा बैक्टीरिया होता है? आप कहेंगे सर लैक्टोबैसिलस, ठीक है, कौन सा होता है? लैक्टोबैसिलस होता है, याद रखेंगे। कौन सी बैक्टीरिया? आप कहेंगे सर लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया होती है जो दूध से दही बनाने का काम करती है। क्या करती है बच्चे? दूध से दही बनाने का काम करती है। यहां पर यह बात आएगा, ठीक है, ये बात याद आएगा बच्चे। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे आपके सामने कह रहा है कि पेनिसिलिन की पेनिसिलिन का आविष्कार कौन थे करते हैं? ठीक है, पेनिस, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया? सबसे पहला ये क्या है? आप कहेंगे सर एंटीबायोटिक है, ठीक है, क्या है? आप कहेंगे सर एंटी बायोटिक है सबसे पहला। क्या है? आप कहेंगे सर सबसे सबसे पहला सबसे पहला एंटीबायोटिक किसके द्वारा बनाया गया? आप कहेंगे सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा। किसके द्वारा बच्चे? अलेक्जेंडर बच्चे फ्लेमिंग के द्वारा बनाया गया। ग्राहम बेल ने बच्चे ग्रामोफोन का आविष्कार किया था। ग्राहम बेल ने क्या किया था? आप कहेंगे सर ग्रामोफोन का आविष्कार कर दिया था। और बच्चे वीडियो को शेयर करते हुए सभी लोग चलेंगे और लाइक की संख्या भी बढ़ाते हुए चलेंगे, ठीक है, लाइक की संख्या भी बढ़ाते हुए चलेंगे। यहां पर यह बात आप लोगों को पता होगा। तो क्या हो जाएगा आंसर? आप कहेंगे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, सुलेमित सुमेलित कीजिए। क्या कहते हैं सुमेलित करने की अगर बात करें, टाइपराइटर की अगर बात करें तो टाइपराइटर की खोज किसने की, एक्स किरण की खोज किसने की, रेडियो की खोज किसने की और सेफ्टी लैंप किसने बनाया? सेफ्टी लैंप किसने बनाया? जल्दी से बनाएंगे बच्चे, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। क्या हो जाएगा देखेंगे, टाइपराइटर की खोज किसने की बच्चे? तो आप कहेंगे सर किसने किया? आप कहेंगे सोल्स ने। टाइपराइटर की खोज बच्चे किसने किया? सोल्स ने। एक्स किरण की खोज बच्चे, एक्सरेज की खोज किसने की? आप कहेंगे रोंटजन ने। किसने किया बच्चे? रोंटजन ने किया। और अगर बात करें फिर रेडियो की, रेडियो की खोज किसने की? तो आप कहेंगे मार्कोनी। मार्कोनी ने बच्चे क्या किया है? आप कहेंगे सर रेडियो की खोज किसने कर दी है भैया? तो आप कहेंगे सर मार्कोनी ने कर दी है।
सेफ्टी लैंप की खोज किसने की है? तो आप कहेंगे डेबी ने। सेफ्टी लैंप की खोज किसने कर दी है भैया? तो आप कहेंगे सर डेबी ने कर दिया है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? आप कहेंगे सर दो चार दो तीन चार एक। क्या हो जाएगा भाई? आप कहेंगे दो तीन चार एक हो जाएगा। याद करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी, माइटोकॉन्ड्रिया से एटीपी का निर्माण होता है तो राइबोसोम से किसका निर्माण होगा? राइबोसोम से किसका निर्माण होगा? अब अंग्रेजी वाले, अब रीजनिंग वाले सर देखेंगे तो कहेंगे आज सर जी रीजनिंग पढ़ा रहे हैं क्या? सर सीजीएल के लिए ये क्लास ठीक है। आ, मनीष आ, मनीषा मनीषा बच्चे सीजीएल के लिए क्लास सही है, लेकिन बच्चे एक क्लास साढ़े ग्यारह बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे से लेकर कितने बजे तक, एक बजे तक भी चलती है, वो वाली क्लास भी देखिएगा, उसमें सारे एसएससी के भी क्वेश्चन होते हैं। फिलहाल यहां से सीजीएल भी आपका हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर ये प्रोटीन के निर्माण में, प्रोटीन के निर्माण में कार्य करता है कौन, राइबोसोम। अगर माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की बात करें सर, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की बात करें तो इससे किसे खोजा है? आप कहेंगे सर अल्ट, ठीक है, किसने खोजा है? अल्टमैन ने, अल्टमैन ने खोजा है। और अगर बात करें सर और किसने खोजा है साथ के साथ, आप कहेंगे सर फ्लेमिंग ने, ठीक है, किसने खोजा है? आप कहेंगे सर फ्लेमिंग ने खोजा है, ये बात याद रखेंगे, ठीक है। और बच्चे क्या कहते हैं, राइबोसोम की खोज किसने की? तो आप कहेंगे सर जी पैलेडे, जी पैलेडे, ठीक है, जी पैलेडे ने किसकी खोज की? आप कहेंगे सर राइबोसोम की खोज की। जी पैलेडे ने बच्चे यहां पर याद करेंगे, जी पैलेडे ने राइबोसोम की खोज की है। फिर देखेंगे एक कोशिकीय, एक कोशिकीय यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव को, एक कोशिकीय यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव को दिया गया, दिया जाने वाला नाम क्या कहलाता है? यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक एक कोशिकीय जीव का अगर नाम दिया जाने वाले को क्या कहते हैं? जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे। आप कहेंगे सर एक कोशिकीय यूकैरियोटिक को हम लोग क्या कहते हैं? आप कहेंगे सर प्रोटिस्टा। एक यूकैरियोटिक, एक कोशिकीय यूकैरियोटिक को क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे सर प्रोटिस्टा कहा जाता है, ठीक है। क्या कहते हैं? आप कहेंगे सर प्रोटिस्टा कहा जाता है। यहां पर यह बात याद कर लेंगे, क्या कहते हैं बच्चे? प्रोटिस्टा, ठीक है, प्रोटिस्टा कहते हैं। ये बात याद करते हुए चलेंगे। एक कोशिकीय यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव को क्या कहा जाता है? प्रोटिस्टा। देखो बच्चे याद करेंगे, द्वि, द्वि जगत क्लासिफिकेशन किसने दिया? आप कहेंगे द्वि जगत क्लासिफिकेशन किसने दिया? आप कहेंगे सर किसने? कैरो, कैरोलस लीनियस ने, ठीक है, ठीक है, किसने किया है? आप कहेंगे सर कार्ल, कार्ल लीनियस ने, ठीक है, किसने किया है? तो आप कहेंगे कार्ल लीनियस ने बच्चे द्विनाम पद्धति भी दिया है, और कहेंगे सर किसने द्विनाम पद्धति भी दिया है, और साथ के साथ क्या दिया है? आप कहेंगे द्विजगत सिद्धांत भी दिया है। इन्होंने प्लांट में, इन्होंने क्या किया बच्चे? प्लांट और, प्लांट और एनिमल में अलग किया था, एनिमल में अलग किया था, एनिमल में अलग किया था। फिर उसके बाद कौन आ गए बच्चे? आप कहेंगे सर हेकल आ गए। कौन आ गए बच्चे? हेकल। इन्होंने तीन में बांट दिया, किसमें बांट दिया? तीन में। इन्होंने एक कौन ले आया? आप कहेंगे सर एक ले आया बच्चे प्रोटिस्टा। एक कौन सा प्रोटिस्टा? एक बच्चे एनिमल, एक एनिमल को ही रखा और उसके बाद फिर एक इन्होंने क्या कर दिया, आप कहेंगे सर प्लांट को भी लिया है। फिर उसके बाद कौन आ गए, आप कहेंगे वी टेकर, ठीक है, कौन आ गए, आप कहेंगे सर वी टेकर आ गए, वी टेकर। और वी टेकर ने बच्चे इसको पांच भागों में बांट दिया, पांच जगत में बांटा। सबसे पहले क्या रखा, आप कहेंगे सर मोनेरा, सबसे पहले मोनेरा रखा। फिर उसके बाद क्या रखा, आप कहेंगे सर प्रोटिस्टा रख दिया, प्रोटिस्टा रख दिया। फिर उसके बाद इन्होंने क्या रख दिया, आप कहेंगे सर प्लांट को रहने दिया। फिर इन्होंने क्या कर दिया, आप कहेंगे सर एनिमल, ठीक है, एनिमल को रख दिया। फिर उसके बाद क्या रख दिया इन्होंने, कवक। तो ये पांच किंगडम, ठीक है। आपसे पूछा जाता है पांच पा, पा, पांच जगत के, पांच जगत क्लासिफिकेशन किसने दिया, तो आप कहेंगे पांच जगत क्लासिफिकेशन विटेकर ने दिया, तीन जगत क्लासिफिकेशन हेक, हेकल ने दिया और द्वि जगत क्लासिफिकेशन कार्ल लीनियस ने दिया। ये बात यहां पर याद करते हुए लेकर चलेंगे बच्चे, ये बात याद कर कर यहां पर देखें मोनेरा में क्या आता है, आप कहेंगे प्रो कैरियोटिक, ठीक है, क्या आता है, कैरियोटिक आता है, प्रोकैरियोटिक आता है, याद रखेंगे। प्रोकैरियोटिक किसमें आता है, तो आप कहेंगे सर मोनेरा के अंदर आ जाता है प्रोकैरियोटिक। नेक्स्ट है बच्चे, किसी कोशिका की कौन सी, किसी कोशिका की कौन सी कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? पावर हाउस बच्चे किसे कहते हैं? देखो रिक्तिका की खोज किसने की है, तो आप कहेंगे रिक्तिका की खोज बच्चे गार्नियर, गार्नियर ने किया है। किसने किया है बच्चे? आप कहेंगे सर गार्नियर ने इसकी डिस्कवरी की है, ठीक है, डिस्कवरी किसने की है, तो आप कहेंगे गार्नियर ने किया है। और बच्चे रिक्तिका को अंग्रेजी में वैक्यूल्स कहा जाता है और इसे क्या कहते हैं, आप कहेंगे सर पॉकेट ऑफ, ठीक है, इसे क्या कहा जाता है, आप कहेंगे सर पॉकेट ऑफ सेल या कोशिका का पॉकेट कहा जाता है। नाभिक की खोज बच्चे किसने किया, आप कहेंगे सर नाभिक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने किया, ठीक है, किसने किया बच्चे, आप कहेंगे रॉबर्ट ब्राउन ने किया। और नाभिक को क्या कहते हैं, आप कहेंगे ब्रेन ऑफ सेल, ठीक है, क्या कहा जाता है, ब्रेन ऑफ सेल के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से, तो आप कहेंगे सर ब्रेन ऑफ सेल के नाम से जाना जाता है। सर इसका नाम किसने दिया, आप कहेंगे सर इसका नाम दिया कार्ल वेंडा यानी कि सी वेंडा ने, ठीक है, किसने दिया बच्चे, तो आप कहेंगे सर सी वेंडा ने इसका नाम दिया है, याद करेंगे सी वेंडा। और माइटोकॉन्ड्रिया की अगर बात करें, ठीक है, अगर माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो इसे क्या कहा जाता है, आप कहेंगे सर इसे कहते हैं पावर हाउस, ठीक है, क्या कहते हैं बच्चे, पावर हाउस कहते हैं, क्योंकि यहां पर कोशिका सेलुलेश होता है बच्चे। और कहेंगे सर गोल्जी काय, गोल्जी काय की खोज किसने किया, आप कहेंगे सर कैमिलो गोल्जी ने। किसने बच्चे, कैमिलो गोल्जी ने किया। और कैमिलो गोल्जी ने किया। और बच्चे इसे क्या कहा जाता है, ट्रैफिक, ठीक है, इसे क्या कहते हैं, ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है। कैमिलो गोल्जी को बच्चे किसके नाम से, तो आप कहेंगे सर ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है, यहां पर याद करेंगे, ठीक है, ब्राउन आर्किड डीजर्ट में, ठीक है, बिल्कुल बच्चे यहां पर यह बात याद करते हुए चलेंगे और इसका स्क्रीनशॉट लेते हुए चलेंगे बच्चे, इसका स्क्रीनशॉट लेते हुए चलेंगे। देखेंगे शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामण में हमारी रक्षा करता है, शरीर में निम्नलिखित में से कौन संक्रामण में हमारी रक्षा करता है बच्चे? संक्रामण में हमारी रक्षा कौन करता है? तो आप कहेंगे संक्रामण से हमारी रक्षा करता है। देखो आरबीसी की अगर बात करें तो आरबीसी की अगर बात करें तो बच्चे इसका लाइफ कितना होता है? आप कहेंगे सर इसकी लाइफ जो होती है वो आपकी होती है 120 दिन। कितनी होती है बच्चे? आप कहेंगे सर 120 दिन। अगर बच्चे बात करें सर आरबीसी की तो आरबीसी जो होती है बच्चे इसका नाम क्या होता है? इरिथ्रो, ठीक है, क्या नाम होता है? इरिथ्रोसाइट होता है, ठीक है, इरिथ्रोसाइट होता है इसका नाम, इरिथ्रोसाइट यहां पर याद करेंगे बच्चे, याद कर लेंगे। और डब्ल्यूबीसी का बच्चे अगर कहेंगे सर इसका लाइफ कितनी होती है तो आप कहेंगे सर इसकी लाइफ होती है तीन से चार दिन, तीन से चार दिन। बच्चे इसे क्या कहा जाता है? आप कहेंगे सर इसे ल्यूको, ठीक है, इसे ल्यूकोसाइट के नाम से जानते हैं, ल्यूकोसाइट के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे सर बच्चे इसका कार्य क्या है? आप कहेंगे सर इसका कार्य है प्रतिरक्षा को, प्रतिरक्षा को मजबूत करना, ठीक है। क्या करना बच्चे? प्रतिरक्षा को मजबूत करने का काम करता है। और बच्चे यहां पर क्या लिखा है? संक्रामक से हमारी रक्षा करता है, तो डब्ल्यूबीसी है। आरबीसी क्या करता है? आप कहेंगे सर ऑक्सीजन का परिवहन, ठीक है, ऑक्सीजन परि ऑक्सीजन का परिवहन करता है, ठीक है। आप कहेंगे सर ऑक्सीजन का परिवहन करता है। आरबीसी is a, ठीक है, सर्कुले आरबीसी क्या करता है? आप कहेंगे आरबीसी क्या करता है? Produce a circulation of oxygen with the help of haemoglobin. Haemoglobin के मदद से क्या करता है? आप कहेंगे सर ऑक्सीजन का सर्कुलेशन करता है, ऑक्सीजन का सर्कुलेशन करने का काम करता है। और रक्त प्लाज्मा क्या करता है? आप कहेंगे सर रक्त प्लाज्मा, प्लाज्मा कितने अंदर? आप कहेंगे पचास से पचपन, ठीक है, या फिर कहेंगे पचपन से साठ प्रतिशत होती है, पचपन से साठ प्रतिशत होती है। ये रक्त को तरल बनाने का कार्य करती है। ये क्या करती है बच्चे? आप कहेंगे सर रक्त को तरल बनाने का कार्य करता है, यहां पर यह बात याद करेंगे। अगर पूछा जाए डब्ल्यूबीसी के कई भाग होते हैं, डब्ल्यूबीसी पांच प्रकार का होता है, पांच प्रकार, ठीक है। इसमें सबसे बड़ा कौन सा होता है? आप कहेंगे सर मोनोसाइट। क्या होता है बच्चे? मोनोसाइट क्या होता है? इसमें सबसे बड़ा होता है। और अगर सबसे छोटे की बात करें, सबसे छोटा कौन सा होता है? तो आप कहेंगे होता है लिम्फो, लिम्फोसाइट। क्या होता है बच्चे? लिम्फोसाइट होता है। बात याद करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, एक व्यक्ति, एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो गया, एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो गया, उसके रक्त समूह की जांच के लिए समय नहीं है, उसे निम्नलिखित में से कौन सा खून दिया जाएगा? उसे निम्नलिखित में से कौन सा खून दिया जाएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। दुर्गा बच्चे कहां हो, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा? One, one person one person has been injured in the accident. There is a no time so to check a blood group. Which of the following blood should be given to him? बच्चे क्या दिया जाएगा? आप कहेंगे सर उसे दिया जाएगा ओ ब्लड ग्रुप और नेगेटिव भी। ओ ब्लड ग्रुप और बच्चे क्या हो जाएगा? नेगेटिव हो जाएगा। तो बच्चे यहाँ पर हो जाएगा, बच्चे क्या हो जाएगा? आप कहेंगे सर ओ नेगेटिव। क्या दिया जाएगा? आप कहेंगे सर इसे ओ नेगेटिव ब्लड ग्रुप दिया जाएगा। आप सभी लोग ओ नेगेटिव ब्लड ग्रुप नहीं कर रहे हो, क्या कह रहे हो बच्चे? आप कहेंगे सर आप लोग ओ पॉजिटिव कर रहे हो, ओ नेगेटिव ब्लड ग्रुप दिया जाएगा क्योंकि ओ नेगेटिव को क्या कहा जाता है? आप कहेंगे सर सर्वदाता कहा जाता है, सर्वदाता कहा जाता है। और बच्चे इसे क्या कहते हैं? ओ ए बी पॉजिटिव को क्या कहा जाता है? आप कहेंगे सर्वग्राही के नाम से जाना जाता है, सर्वग्राही के नाम से जाना जाता है। याद कर लेंगे बच्चे, क्या याद कर लेंगे बच्चे? सर्वग्राही के नाम से किसे कहा जाता है? आप कहेंगे सर्वग्राही के नाम से जाना जाता है बच्चे किसे? ए बी पॉजिटिव को। और ओ नेगेटिव को क्या कहते हैं? आप कहेंगे सर्वदाता। तो बच्चे बी, अच्छा बी बी दो जगह है, तो बच्चे इसे सी कर लेते हैं, इसे सी कर लेते हैं, सॉरी, ठीक है बच्चे, सॉरी ऐसे कहते नहीं बच्चे, सॉरी, दो दो ऑप्शन एक ही था, नंबर गलत लिखा है, ठीक है, सॉरी बच्चे सॉरी। चलेंगे देखेंगे, नवजात शिशु को जन्म के कितने समय पश्चात, नवजात शिशु को जन्म के कितने समय पश्चात डीपी, डीपीटी का टीका लगाया जाता है? डीपीटी, डीपीटी यानी कि किसका, आप किसको रोक रहे हो? डिप्थीरिया, ठीक है, किसे? डिप्थीरिया को रोक रहे हो और साथ में किसे रोक रहे हो? आप कहेंगे सर परट्यूटिस को, किसको? पर ट्यू टिस, ठीक है, परट्यूटिस को रोक रहे हो और टी का मतलब क्या हो जाएगा? आप कहेंगे टिटनेस। टी का मतलब क्या हो जाएगा? आप कहेंगे टिटनेस। परट्यूटिस, डिप्थीरिया और टिटनेस हो जाएगा। कितने? आप कहेंगे सर छह घंटे में, छह सप्ताह में, छह महीने में, छह दिन में। बहुत अच्छी बात है बच्चे, इसमें तो छह छह दे दिया, हमको कम, हमको क्या कर रहा है, कंफ्यूज कर रहा है, हमको कंफ्यूज कर रहा है बच्चे। कितने समय में दे देंगे, यहाँ पर कौन सी क्लास के बाद आना है, ठीक है, यहाँ पर देखेंगे बच्चे क्या हो जाएगा, आप कहेंगे छह सप्ताह में। डीपीटी का टीका बच्चे, परट्यूटिस का मतलब क्या होता है? आप कहेंगे सर काली खांसी। क्या होता है बच्चे? काली खांसी होता है, काली खांसी। अब बच्चे बताओ 24 घंटे के अंदर कौन सा टीका दिया जाता है? जल्दी बताएँगे 24 घंटे के अंदर कौन सा टीका दिया जाता है? जल्दी बताएँगे 24 घंटे के अंदर कौन सा टीका दिया जाता है? 24 घंटे के अंदर कौन सा टीका दिया जाता है? तो आप कहेंगे सर 24 घंटे के अंदर टीका दिया जाता है बीसीजी का। किसका दिया जाता है बच्चे? आप कहेंगे सर बीसीजी का टीका दिया जाता है, 24 घंटे के अंदर बीसीजी का टीका दिया जाता है। याद कर लेंगे, बीसीजी का टीका यहां पर 24 घंटे के अंदर आपको दे दिया जाता है। मलेरिया परजीवी का मध्यवर्ती परपोषी कौन सा होता है?
मलेरिया का परजीवी क्या है? आप कहेंगे मलेरिया का परजीवी है प्रोटोजोआ। क्या है बच्चे? प्रोटोजोआ है। मलेरिया का परजीवी बच्चे प्रोटोजोआ है। कौन सा है? आप कहेंगे सर प्लाज्मो, ठीक है। कौन सा है बच्चे? आप कहेंगे सर प्लाज्मोडियम। मलेरिया का परजीवी कौन है? आप कहेंगे सर प्लाज्मोडियम है, याद करेंगे। और बच्चे कौन सा मच्छर हो जाता है? आप कहेंगे सर मादा एनाफ्लीज बच्चे, मादा एनाफ्लीज मच्छर। मादा एनाफ्लीज मच्छर क्या होता है? आप कहेंगे सर मलेरिया का परजीवी होता है। क्या होता है बच्चे? मलेरिया का परजीवी होता है, जिससे आपके शरीर में क्या होता है, क्या क्या पहुंचा देता है? आप कहेंगे सर प्लाज्मोडियम पहुंचा देता है। ये बात याद रखना बच्चे, क्या कर देता है? ये बात याद रखना है, प्लाज्मोडियम पहुंचा देता है। बच्चे इतना मुलायम, इतना कोमल होता है और आपके गेंडे जैसे, आपके गेंडे जैसे शरीर पर क्या कर देता है? डंक मार देता है बच्चे, डंक मार देता है। तो बच्चे बताएंगे किसके कारण? तो आप कहेंगे क्या छोड़ता है? स्पोरो, स्पोरोजाइड, ठीक है, स्पोरोजाइड छोड़ता है। और इसी स्पोरोजाइड के कारण मादा मच्छर आपके शरीर के अंदर डंक को इंजर्ट कर पाता है और आपका रक्षा, आपका खून ले पाता है, आपका खून ले पाता है। याद करेंगे। एड्स का कारण क्या है? आप कहेंगे सर एड्स का कारण है, एड्स का कारण क्या है? आप कहेंगे सर टी लिम्फोसाइट की कमी, उच्च रक्तदाब, राइबोफ्लेविन की कमी, आप कहेंगे सर जीवाणु संक्रमण। देखो बच्चे एड्स क्या है? आप कहेंगे सर विषाणु है। एड्स क्या है बच्चे? विषाणु। कौन से विषाणु से? एचआईवी, ठीक है, एचआईवी विषाणु से होता है। किस फैमिली से है? रेट्रो फैमिली से है, रेट्रो फैमिली से है। एड्स के जांच के लिए हम लोग कौन सा टेस्ट करते हैं? एलाइजा, ठीक है, एलाइजा टेस्ट करते हैं। क्या कहते हैं? Enzyme linked immuno, enzyme linked immunosorbent ऐसे होता है। बच्चे किसको प्रभावित करता है? टी फोर लिम्फोसाइट की कमी हो जाती है हमारे शरीर में। टी फोर लिम्फोसाइट हमारे शरीर में क्या बनाता है? आप कहेंगे सर प्रतिरक्षा, ठीक है, क्या करता है? प्रतिरक्षा का काम करता है। और जब विषाणु आता है एड्स का तो हमारे शरीर की प्रतिरक्षा तंत्र खत्म हो जाती है, जिसके कारण हमें कई प्रकार के रोग हो जाते हैं, ठीक है, जिसके जिसके कारण हमारे शरीर में कई प्रकार के रोग हो जाते हैं। किसका पार्ट है बच्चे? डब्ल्यूबीसी का, डब्ल्यूबीसी का पार्ट है। और लिम्फोसाइट का निर्माण कहां होता है? अगर आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे सर लिम्फोसाइट का निर्माण जो होता है, लिम्फोसाइट का जो निर्माण होता है बच्चे कहां होता है? तो आप बताएंगे सर लिम्फोसाइट का जो निर्माण होता है ये लिम्फ नोड में होता है। किसमें बच्चे? आप कहेंगे सर लिम्फ नोड के अंदर होता है। लिम्फोसाइट का निर्माण बच्चे किसमें होता है? तो आप कहेंगे सर लिम्फ नोड के अंदर लिम्फोसाइट का निर्माण होता है। बिल्कुल बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोफोबिया से संबंधित है। बच्चे हाइड्रोफोबिया किससे संबंधित है? तो आप कहेंगे कुत्ते के काटने से होता है। आपको कुत्ता काट ले, कुत्ता काट ले, आपको बंदर काट ले, बंदर काट ले, बिल्ली काट ले, बिल्ली, काट ले, सीआर काट ले, ठीक है, क्या काट ले, सीआर काट ले। इन सभी के काटने से आपके शरीर में बच्चे क्या पहुंचता है, रेबीज पहुंचता है। और रेबीज की बात करें तो इसी से हमें पानी से डर लगने लगता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, हाइड्रोफोबिया के नाम से जानते हैं, हाइड्रोफोबिया। याद करेंगे बच्चे जो रेबीज की खोज की थी, आप कहेंगे रेबीज के टीके की खोज जो की थी, खोज किसके द्वारा की गई थी, तो आप कहेंगे सर लुइस पाश्चर के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, लुइस पाश्चर के द्वारा, पाश्चर, ठीक है, लुइस पाश्चर के द्वारा क्या किया गया, आप कहेंगे सर लुइस पाश्चर के द्वारा क्या किया गया, रेबीज के टीके की खोज की गई, ठीक है, किसकी खोज बच्चे, आप कहेंगे सर टीके की खोज, ठीक है, किसकी खोज बच्चे, रेबीज के टीके की खोज किसने की, लुइस पाश्चर ने, लुइस पाश्चर ने कर दिया रेबीज के टीके की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, वर्मी कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट में संलग्न मुख्य जीव क्या का नाम क्या होता है? वर्मी कंपोस्ट बच्चे, वर्मी कंपोस्ट बनाना है यानी कि आपको जैविक खाद बनाना है, तो जैविक खाद बनाने के लिए बच्चे यहां पर किसका प्रयोग किया जाता है? हाँ बिल्कुल बच्चे, इसमें पानी से डर लगता है। जैविक खाद कछुआ नहीं होता है बच्चे, कचुआ होता है, केचुआ होता है, ठीक है। वर्मी कंपोस्ट हम लोग किसके द्वारा बनाते हैं, आप कहेंगे सर केचुए के द्वारा वर्मी कंपोस्ट बनाया जाता है, केचुए के द्वारा क्या बनाया जाता है, वर्मी कंपोस्ट। देखेंगे कौन सी फसल प्रोटीन से समृद्ध है, कौन सी फसल प्रोटीन से समृद्ध है, जल्दी से बताएंगे। गाजर है बच्चे, पालक है, सरसों है, आप कहेंगे सर आ, पालक है, सरसों है, बाकला है, बच्चे कौन सा है जल्दी से बताएंगे। प्रोटीन से समृद्ध कौन सी फसल होती है, यहां पर आपको यह बात बता देना है, ठीक है, प्रोटीन से संबंधित। और मैं जान रहा हूं कि बच्चे इसमें आप सभी लोगों का आंसर ए आने वाला है। कौन सा आंसर आएगा, ए आंसर। देखिए एचआर का आंसर यहां पर सही आ गया है, एचआर का आंसर क्या आया है सही बच्चे, क्या हो जाएगा, आप कहेंगे सर बाकला, ठीक है, बाकला कैसा है, आप कहेंगे सर ये दलहनी, ठीक है, ये कौन सी फसल है, दलहनी फसल है, दलहनी फसल होती है, दलहनी फसल होती है। और बच्चे जितनी भी दलहनी फसल होती है उसके अंदर आपको प्रोटीन अच्छे मात्रा में पाया जाता है। बिल्कुल बच्चे अर्थवार्म को बच्चे फ्रेंड, फार्मर फ्रेंड कहा जाता है, ठीक है, फार्मर फ्रेंड कहा जाता है, ये बात याद कर लेंगे बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित निम्नलिखित भारतीय पक्षियों में कौन सा अत्याधिक संकटा प्रथन क्या है, संकटग्रस्त है बच्चे, संकटग्रस्त किस्म की पक्षी है। कौन सी भारतीय पक्षी जो है इसमें क्या है, आप कहेंगे सर संकटग्रस्त है यानी कि खत्म होने वाली है। गोल्डन ओरियोल है, ठीक है, गोल्डन गोल्डन ओरियोल है, ग्रेट इंडियन बर्ड्स बर्ड्स है, ग्रेट इंडियन बर्ड्स है, इंडियन फैन फैंटेल फिजियन है बच्चे, इंडियन सनबर्ड है। कौन सा है बच्चे, आप कहेंगे संकटाग्रस्त, इसमें कौन सा है जल्दी से यहां पर बताएंगे। संकटाग्रस्त कौन सी है इसमें आप लोग बताएंगे बच्चे कौन सा हो जाएगा, तो आप कहेंगे ग्रेट इंडियन बर्ड्स है, ठीक है, कौन सा है बच्चा, ग्रेट इंडियन बर्ड्स जो है संकटाग्रस्त है बच्चे, याद रखेंगे संकटापन्न है, ठीक है, संकटापन्न यानी कि संकटाग्रस्त है यानी कि संकट में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में देखी नहीं गई हो। ठीक है, कितने वर्षों से अपने प्राकृतिक आवास में ना देखी गई हो तो आप उसे संकटापन्न मान सकते हैं या संकटाग्रस्त मान सकते हैं, जल्दी से बताएँगे। ठीक है, उसे विलुप्त मान सकते हैं बच्चे कितने कितने सालों से वो अपने आवास में ना देखी गई हो, अपने आवास में बच्चे किसके कितने सालों में ना देखी गई हो, जल्दी बताएँगे। ठीक है बच्चे, जल्दी बताएँगे बच्चे, तो क्या हो जाएगा जल्दी से, तो आप कहेंगे सर पचास वर्षों से, पचास वर्षों से अगर वो ना देखी गई हो तो वो कैसी होती है, आप कहेंगे सर विलुप्त मान ली जाती है। पचास वर्षों से अगर नहीं देखी जाती है तो क्या कहते हैं बच्चे, वो विलुप्त मानी जाती है, बात याद रख लेना। ठीक है, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है, जल्दी बताएँगे, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या होता है। ठीक है, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या होता है, आप कहेंगे गणना कार्य करना, डेटा संग्रहण करना, कंप्यूटर की कार्य इकाई है बच्चे, वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना, वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना बच्चे क्या है, आप कहेंगे डेटा प्रोसेसिंग का मतलब होता है, आप कहेंगे सर वाणिज्य, वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना सर। ठीक है, क्या होता है, वाणिज्य अनुप्रयोग के लिए जानकारी तैयार करने का काम कौन करता है, आप कहेंगे डेटा प्रोसेसिंग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, आप कहेंगे सर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर प्रोसेसर द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए किए जाते हैं, इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, जल्दी से बताएँगे बच्चे कौन किए जाते हैं, कौन किए जाते हैं, कंप्यूटर प्रोसेस, कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, कौन किए जाते हैं, तो आप कहेंगे सर डेटा। कौन किए जाते हैं बच्चे, डेटा। डेटा जो होता है कंप्यूटर प्रोसेस में इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं। ठीक है, एक इलेक्ट्रॉनिक, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करते हैं, प्रोसेस करता है, जल्दी से बताएँगे। एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करने हेतु प्रोसेस करता है, कन्वर्ट करने हेतु बच्चे क्या करता है, आप कहेंगे प्रोसेस करता है, उसे क्या कहा जाता है, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है, आप कहेंगे सर उसे प्रोसेसर कहा जाता है, उसे प्रोसेस प्रोसेसर कहा जाता है। क्या कहते हैं बच्चे, प्रोसेसर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम गणना यंत्र कौन सा है, प्रथम गणना यंत्र कौन सा है बच्चे, जल्दी से बताएँगे। प्रथम गणना अंश कौन, यंत्र कौन सा है, कैलकुलेटर है, डिफरेंस इंजन है, अबेकस है, घड़ी है बच्चे, कौन सा हो जाएगा बच्चे, आप कहेंगे सर यहां पर हो जाएगा अबेकस। क्या हो जाएगा बच्चे, अबेकस हो जाएगा। और ये लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए एच डब्ल्यू, एच डब्ल्यू है बच्चे, इसे आप लोग करके लेकर आइएगा, ये आप लोग करके लेकर आएँगे बच्चे। और एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है बच्चे, वो समय आ चुका है जिस दिन आप लोगों का ये डेट क्या होने वाले आया समाप्त। ये सात तारीख को बच्चे क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है। तो अभी भी आपके पास समय है, आप क्या कर सकते हैं, इसे आप खरीद सकते हैं बच्चे उन्नीस सौ निन्यानबे रुपए में।
आपका पूरा का पूरा एप्लीकेशन Examपुर का आपके नाम कर दिया जाएगा। आप जिससे मन करे उससे पढ़ो, जो मन करे वो पढ़ो बच्चे, याद करना, ठीक है। और बच्चे दो हजार उन्नीस रुपए में आपको नए बच्चे हैं तो आपको भी दे दिया जाएगा। आप भी खुश रहो, हम भी खुश रहें, मजे के साथ हम लोग पढ़ते रहें और मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और आप सभी लोगों का दिन शुभ हो।